Hello once again, welcome back to my YouTube channel. तो आज लेकर आया हूँ नया वीडियो नया उमंग के साथ Regression equation. तो आइए जानते हैं ये Regression equation होता क्या है, क्यों यूज करते हैं, हमको काम क्या लगता है Regression equation का, और ये क्वेश्चन सॉल्व करके बाकी सभी क्वेश्चन कैसे सॉल्व कर सकते हैं जानेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो अंत तक देखें तो पूरा कंसेप्ट क्लियरली समझ जाएंगे, ठीक है। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। यहाँ पे देख सकते हैं Regression equation है। तो Regression equation यूज क्यों करते हैं? सपोज यहाँ पे प्राइस दिया हुआ है, सपोज नहीं क्वेश्चन में ऑलरेडी गिवन है प्राइस, और अमाउंट डिमांड है। ये अमाउंट डिमांड को क्या मान लें, बिस्किट मान लें, और ये प्राइस मान लें। बिस्किट का प्राइस दिया हुआ है, बिस्किट का क्वांटिटी दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे ten, twelve, thirteen, twelve, sixteen, fifteen है। तो यहाँ पे बिस्किट का क्वांटिटी जो है अमाउंट डिमांड forty, thirty eight, forty three, forty five, thirty seven, forty three, अर्थात आप दस रुपये में चालीस बिस्किट किन सकते हैं, जो पॉसिबल तो नहीं है अभी की स्थिति में, आप लोग जोक की तरह मत ले, तो हम लोग माने हुए हैं, सपोज किए हुए हैं, आप लोग चॉकलेट ही मान सकते हैं। दस रुपये में चालीस चॉकलेट किनेंगे, बारह रुपये में अड़तीस चॉकलेट किनेंगे, तेरह रुपये में तिरचालीस चॉकलेट किनेंगे, उसी तरह से बारह में पैंतालीस आ रहा है, ठीक है। प्राइस वेरिएशन हो रहा है, घटबट हो रहा है। सोलह रुपये में आपको सैंतीस चॉकलेट दे रहा है और पंद्रह रुपये में तिरचालीस चॉकलेट दे रहा है। तो सपोज आपको बीस रुपये में कितना चॉकलेट देगा, तो वही पता लगाने के लिए हम लोग को बीस रुपये में कितना चॉकलेट देगा वो पता लगाने के लिए हम लोग यूज करते हैं Regression equation, ठीक है। तो अगर हम लोग को सौ चॉकलेट किनना हो तो उसका प्राइस कितना पड़ेगा, ऐसा भी पूछ सकता है। हम, हमको सौ चॉकलेट गिवन देगा और प्राइस पूछ देगा कितना प्राइस पड़ता है। तो प्राइस भी पता लगाने के लिए हमको Regression equation ही पता करना पड़ता है, Regression equation से ही सॉल्व कर सकते हैं। सो आपको यहाँ पे दो कंडीशन आ रहा है, एक प्राइस गिवन होगा तो ये नहीं गिवन होगा, और ये गिवन होगा तो ये गिवन नहीं होगा, ठीक है। तो उसी को कहता है X on Y, Y on X. ये एक्स ऑन वाई क्या है, Y on X क्या है, ये वीडियो में आप कंसेप्ट क्लियर जान जाएंगे, ठीक है। तो आप लोग Regression equation क्यों यूज़ करते हैं जान गए होंगे। तो पहले क्वेश्चन में इस तरह का टेबल हो तो आप लोग क्या करिएगा, जो ऊपर का टेबल होगा ना उसको मान लेंगे एक्स, ठीक है, किसी तरह का भी हो, आप क्या मानेंगे उसको एक्स मानेंगे, ठीक है। और नीचे का जो टेबल होगा ना उसको मान लेंगे वाई, ठीक है। नाम, ये नाम जो है प्राइस अमाउंट डिमांड, ये फ़र्क फ़र्क देगा एग्जाम में, उसे मत घबराना। आप ऊपर का टेबल को एक्स मानिएगा, नीचे को वाई मान लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद इस तरह का अगर टेबल हो, ठीक है, तो फर्स्ट स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, टेबल बनाएंगे, एक टेबल बनाएंगे। उसके बाद हम लोग पता लगाएंगे ये क्वेश्चन एक्स ऑन वाई का है या वाई ऑन एक्स का है, ठीक है। तो पहला प्राथमिकता हम लोग क्या करेंगे, इसका टेबल बनाएंगे, ठीक है। तो सॉल्यूशन करेंगे, यहाँ से लिख लेंगे सॉल्यूशन, ठीक है। टेबल बना लेंगे, उसके बाद पता लगाएंगे इस ये क्वेश्चन जो है एक्स ऑन वाई का क्वेश्चन है या वाई ऑन एक्स का क्वेश्चन है, ठीक है। तो पहले हम लोग को सॉल्यूशन करते वक्त टेबल बनाना होता है। ये क्वेश्चन किसी तरह का भी हो, आपको टेबल बनाना ही होगा, अनिवार्य है। आपको इस तरह का टेबल आया तो आप टेबल किस तरह का बनाइएगा, सॉल्यूशन लिखकर आप एक एक्स का टेबल बनाएं, ठीक है, इस तरह से। एक वाई का टेबल बनाएं इस तरह से। उसके बाद आप एक्स वाई का एक टेबल बना ले, ठीक है, और एक वाई, ठीक है, एक एक्स स्क्वायर का भी टेबल बना ले यहाँ पे, और एक वाई स्क्वायर का टेबल बना ले। आपको क्वेश्चन में कुछ भी पूछा जाए इतना आप टेबल बना लीजिएगा। इतना टेबल बनाने के बाद आप इस टेबल को थोड़ा अच्छी तरह दिखने के लिए इस तरह से कर दे। इस तरह से करने के बाद आपको क्वेश्चन कुछ भी पूछा जाए आपको टेबल बनाना ही है, इतना याद रखिएगा। सो एक्स में जो वैल्यू है वो एक्स में रखेंगे, वाई में जो वैल्यू है वो वाई में रखेंगे। तो यहाँ पे टेन ट्वेल्व थर्टीन है, उसी तरह से लिखेंगे टेन ट्वेल्व थर्टीन, उसके बाद क्या है ten twelve thirteen twelve sixteen fifteen, twelve sixteen fifteen, इस तरह से लिख लेंगे। उसी तरह से y में क्या है यहाँ पे देख सकते हैं, y में forty thirty eight forty thirty eight, उसके बाद forty three forty five forty three forty five thirty seven forty three है, थर्टी सेवन और फोर्टी थ्री, इस तरह से हम लोग अरेंज कर लेंगे। X और y का जो मतलब क्या है, x और y को मल्टीप्लाई करना है। इसको इसको मल्टीप्लाई करेंगे, फिर इसको इसको मल्टीप्लाई करेंगे, इसको इसको मल्टीप्लाई करेंगे, इसको इसको मल्टीप्लाई करेंगे, इसको इसको मल्टीप्लाई करेंगे और इसको इसको मल्टीप्लाई करेंगे। तो कैलकुलेटर यहाँ पे है, टेन इंटू फोर फोर्टी करेंगे तो कितना आ जाएगा फोर हंड्रेड। सो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे फोर हंड्रेड। उसी तरह से इसको इसको मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेल्व इंटू थर्टी एट, तो जो हमारा वैल्यू वैल्यू है फोर फाइव सिक्स आ जाएगा, ठीक है। फिर इसको थर्टीन इंटू फोर्टी थ्री करेंगे तो हमारा जो वैल्यू है वो आ जाएगा फाइव फाइव नाइन। इसको इसको मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेल्व इंटू फोर्टी फाइव को तो वो हमारा आ जाएगा फाइव फोर्टी, ठीक है। इसको इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटीन इंटू थर्टी सेवन हमारा आ जाएगा फाइव नाइन्टी टू। ये आप लोग कैलकुलेटर में कर सकते हैं। इसको इसको मल्टीप्लाई करें फिफ्टीन इंटू फोर्टी थ्री तो हमारा आ जाएगा सिक्स फोर्टी फाइव। आपको डाउट लगेगा तो एक चेक करके दिखा देता हूँ। फिफ्टीन इंटू फोर्टी थ्री कितना आएगा, यहाँ पे देख सकते हैं सिक्स फोर्टी फाइव, वही मैंने यहाँ पे लिख दिया सिक्स फोर्टी फाइव, ठीक है।
इतना करने के बाद एक्स स्क्वायर, इसका स्क्वायर करना है, टेन स्क्वायर का स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा, हंड्रेड आएगा ना। यहाँ पे टेन स्क्वायर करेंगे तो हमारा हंड्रेड आ जाएगा, यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग हंड्रेड कर देंगे। ट्वेल्व स्क्वायर करेंगे तो इसको ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व कर देंगे, ट्वेल्व स्क्वायर हमारा आ जाएगा वन फोर्टी फोर, ठीक है। तो यहाँ लिख देंगे वन फोर्टी फोर। उसी तरह से थर्टीन का स्क्वायर करेंगे तो वन सिक्सटी नाइन आ जाएगा। आप थर्टीन स्क्वायर इस तरह से करें या थर्टीन इंटू थर्टीन इस तरह से करें, हमारा वैल्यू उतना ही आएगा, वन सिक्सटी नाइन ही आएगा, ठीक है। यहाँ से आ जाएगा वन सिक्सटी नाइन, ट्वेल्व का स्क्वायर करेंगे तो वन फोर्टी फोर आ जाएगा। और उसके बाद सिक्सटीन स्क्वायर करेंगे, यहाँ पे कितना है देख सकते हैं सिक्सटीन, तो सोलह इंटू सोलह करना होता है, सोलह इंटू सोलह या सोलह स्क्वायर करेंगे, सिक्सटीन स्क्वायर करेंगे तो टू फाइव सिक्स आ जाएगा। यहाँ पे लिख सकते हैं टू फाइव सिक्स। अब ये कितना है, पंद्रह है, फिफ्टीन स्क्वायर करेंगे तो हमारा जो वैल्यू है वो आ जाएगा टू ट्वेंटी फाइव। यहाँ पे लिख देंगे टू ट्वेंटी फाइव। अब वाई स्क्वायर निकालना होता है, वाई स्क्वायर के लिए क्या करेंगे, फोर्टीन का स्क्वायर कर देंगे यहाँ पे, ठीक है। सो यहाँ पे फोर्टीन स्क्वायर करेंगे तो हमारा आ जाएगा वन सिक्स जीरो जीरो। उसके बाद जो है यहाँ पे देख सकते हैं थर्टीन है, थर्टी एट है, सो थर्टी एट का स्क्वायर करेंगे, थर्टी एट स्क्वायर करेंगे वन ट्रिपल फोर आ जाएगा। थर्टी एट का स्क्वायर करेंगे तो वन ट्रिपल फोर आ जाएगा, इसका स्क्वायर कर देंगे। फिर इसका फोर्टी थ्री का स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा, फोर्टी थ्री का स्क्वायर करेंगे तो हमारा आ जाएगा one eight nine four, one eight four nine, one eight four nine. यहाँ पे लिख सकते हैं वन एट फोर नाइन। उसके बाद कितना यहाँ पे फोर्टी फाइव का स्क्वायर करेंगे, फोर्टी फाइव स्क्वायर करेंगे तो हमारा वैल्यू जो है टू जीरो टू फाइव आ जाएगा। उसी तरह से थर्टी सेवन का स्क्वायर करेंगे तो हमारा कितना आएगा, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे थर्टी सेवन है तो थर्टी सेवन स्क्वायर करेंगे तो हमारा जो वैल्यू है वन थ्री सिक्स नाइन आ जाएगा, वन थ्री सिक्स नाइन आ जाएगा। लास्ट में जो फोर्टी थ्री है उसका स्क्वायर कर देंगे तो हमारा जो वैल्यू है कितना आ जाएगा वन एट फोर नाइन, ठीक है। तो यहाँ पे लिख सकते हैं वन एट फोर नाइन। इतना आपको क्वेश्चन में कुछ भी पूछे इतना करना ही होता है। और इतना करने के बाद सबका समेशन करेंगे, ठीक है। तो समेशन एक्स निकालेंगे, उसके बाद समेशन वाई निकालेंगे, उसके बाद समेशन एक्स वाई निकालेंगे, उसके बाद समेशन एक्स स्क्वायर निकालेंगे, उसके बाद समेशन वाई स्क्वायर निकाल लेंगे। इसका मतलब क्या होता है आपको समझा दूँ। ये सारे को जोड़ना है, ten plus twelve plus thirteen plus twelve plus sixteen plus fifteen, तो ये जोड़ेंगे समेशन तो कितना आ जाएगा, सेवेंटी एट आ जाएगा, ठीक है। सारे को जोड़ दे, ये जो कॉलम में है दस बारह तेरह बारह सोलह पंद्रह, ये सारे को जोड़ दे तो आ जाएगा समेशन एक्स। उसके बाद समेशन वाई का मतलब है forty plus thirty eight plus forty three plus forty five plus thirty seven plus forty three, इसको जोड़ेंगे तो हमारा आ जाएगा टू फोर्टी सिक्स।
उसी तरह से four hundred plus four five six plus five five nine plus five four zero plus five nine two plus six four five करेंगे, इस सबको जोड़ेंगे तो हमारा जो आएगा वो आ जाएगा थ्री वन नाइन टू आ जाएगा, ठीक है। और ये सारे को जोड़ देंगे, सिग्मा एक्स स्क्वायर का पूरा को जोड़ेंगे, hundred plus one forty four plus one sixty nine plus one forty four plus two five six plus two two five करेंगे तो हमारा जो वैल्यू आएगा वहाँ से आएगा वन जीरो थ्री एट। कैलकुलेटर में कर सकते हैं आप, इसको जोड़ेंगे तो कितना आएगा, एक लास्ट वाला करके दिखा देता हूँ मैं आपको, कितना है one six zero zero plus one triple four plus ये कितना है one eight four nine, one eight four nine plus two zero two five plus one three six nine plus one eight four nine, जो हमारा वैल्यू आएगा यहाँ से वन जीरो वन थ्री सिक्स आएगा, वन जीरो वन थ्री सिक्स आएगा, ठीक है। इतना करने के बाद ये तो आपको हमेशा करना है, ठीक है। आपको क्वेश्चन में क्या पूछा जाए ना पूछा जाए, इतना आपको करना ही होता है। इसके बाद का स्टेप है आपको पता लगाना है एक्स ऑन वाई पूछा गया है या वाई ऑन एक्स पूछा गया है या दोनों नहीं पूछा गया है। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ए में देख सकते हैं, estimate the likely demand when the price is R S twenty. अब यहाँ पे देखिए प्राइस गिवन है, अमाउंट पता लगाना है। प्राइस जो है हमारा क्या है, एक्स है, और अब यहाँ पे थोड़ा समझना होता है, ठीक है। आपको जो पूछा जाएगा निकालने के लिए estimate the likely demand, demand पूछा गया हुआ है, अमाउंट डिमांड पूछा गया हुआ है, प्राइस निकालना है। तो डिमांड को क्या माने हुए हैं, वाई, इसको क्या माने हुए हैं, वाई, प्राइस गिवन है, वाई ऑन एक्स पूछा गया हुआ है। जो पूछेगा उसको आगे रखना है, ठीक है। उसके बाद ये जो डिमांड है एक्स प्राइस पे निर्भर करता है ना, वाई डिपेंड्स ऑन एक्स है। यहाँ पे दूसरा में क्या पूछा हुआ है, estimate the likely price, price हमारा क्या माने हुए हैं, एक्स, एक्स पूछा गया हुआ है, डिमांड गिवन है, ऑन वाई पता लगाना है, ये समझिएगा। Estimate the likely demand, demand क्या है, वाई है, जो एक्स के वाई पूछा गया है, एक्स गिवन है, प्राइस गिवन है, प्राइस का डिनोशन क्या है, एक्स है, वाई पूछा गया है, एक्स गिवन है। यहाँ पे क्या पूछा हुआ है, एक्स पूछा हुआ है, प्राइस पूछा हुआ है, वाई गिवन है। तो क्या पूछा हुआ है, हम लोग को कितना चॉकलेट मिलेगा या डिमांड कितना करेंगे जब प्राइस बीस रुपये होगा, ये फाइंड आउट करना है। दूसरे में क्या फाइंड आउट करना है कि हमारे पास प्राइस कितना पड़ेगा अगर चॉकलेट हमको लेना है थर्टी नाइन पॉइंट टू फाइव, अगर डिमांड इतना करना है तो हमारा प्राइस कितना पड़ेगा। आई होप आप लोग समझ गए होंगे, समझेंगे।
और समझ गए होंगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ठीक है। अगर ये दोनों क्वेश्चन नहीं पूछा गया है आपको, ए बी कुछ कुछ भी नहीं पूछा हुआ है तो दोनों निकाल देंगे, ठीक है, ये भी याद रखना है आपको। अगर ये दोनों नहीं पूछा हुआ है तो दोनों निकाल देंगे, अगर सिर्फ एक ही पूछा हुआ है तो एक ही निकालेंगे, दोनों पूछा है तो दोनों निकालेंगे, दोनों नहीं पूछा है तो दोनों निकाल देंगे, ठीक है। तो अगर estimate the likely demand when the price is 20, demand पूछा गया है, वाई पूछा गया है एक्स में, ठीक है। तो इसके लिए क्या होता है, इक्वेशन जो है यहाँ पे देख सकते हैं, Y on X के लिए regression equation of Y on X is given by, ये इक्वेशन लिखना पड़ता है, ठीक है। तो वही लिखूंगा मैं यहाँ पे सॉल्यूशन में एक के लिए। तो Y on X पूछा गया हुआ है, ए नंबर दूंगा, यहाँ पे लिखूंगा regression equation of Y on X, demand पूछा हुआ है, प्राइस गिवन है, is given by. याद करने का फॉर्मूला आपको बता दूं, आपको Y on X है तो या यहाँ पे क्या लिखेंगे, B Y on X, Y on X is equal, यहाँ पे हो गया, यहाँ पे is equal to they, Y पहले आता है तो यहाँ पे लिखेंगे Y माइनस वाई बार, ठीक है। बाद बच गया कौन, एक्स है, एक्स माइनस एक्स बार लिख लेंगे। आप यहाँ पे याद करने के लिए यहाँ पे फॉर्मूला लिखा हुआ Y minus Y bar B Y X, X minus X bar, Y on X के लिए है, एक्स ऑन वाई के लिए नीचे है, ठीक है। तो ये अभी ज़रूरी नहीं है, दूसरा बी का करूँगा तो लिखूँगा, ठीक है। अगर regression equation of X on Y है तो यहाँ पे क्या लिख देते हैं, X minus X bar is equal to B X Y, Y minus Y bar यहाँ पे लिखा जाता है। अब वाई माइनस वाई बार, ये वाई माइनस वाई बार, आपको वाई बार का मतलब क्या है, मीन होता है। अब ये बी वाई एक्स क्या है आपको ये बता दूँ, B Y X Y on X में ये लगाएंगे, ये, ये और ये, ठीक है। तो सिंपली अगर इस तरह का टेबल देता है, अगर इस तरह का टेबल है तो हम लोग सिर्फ यही लगाएंगे, आपको बी वाई ऑन एक्स का जो है यही लगाएंगे। अब बी एक्स ऑन वाई में हम लोग ये फॉर्मूला लगाएंगे, ठीक है, इस तरह का लगाएंगे। अगर आपको क्वेश्चन में गिवन है correlation coefficient, इसको बोलते हैं आर है, आर का मतलब correlation coefficient, ठीक है, तो ये लगाएंगे। सिग्मा ये है ना, इसका मतलब है standard deviation, standard deviation of Y दिया हुआ है, standard deviation of X given है, correlation coefficient गिवन है, तो ये फार्मूला लगाएंगे, ठीक है। अगर कोवेरियंस गिवन है, कोवेरियंस ऑफ एक्स गिवन है, वाई गिवन है और standard deviation of X given है, तो हम लोग ये फार्मूला लगाएंगे। तो यहाँ पे ना यहाँ क्वेश्चन में आप पढ़ ले, कहीं पे नहीं दिया हुआ है correlation coefficient का बात ही नहीं है, ना स्टैंडर्ड डिविएशन का बात है, ठीक है, ना कोवेरियंस का बात है, तो हम लोग को ये और ये फार्मूला तो लगेगा नहीं, यही लगेगा वाई ऑन एक्स में, ठीक है। उसी तरह से एक्स ऑन वाई में दिया हुआ है correlation coefficient तो ये लगाएंगे, कोवेरियंस दिया हुआ है तो ये लगाएंगे, अगर कुछ भी नहीं दिया हुआ है तो ये लगाएंगे। तो हमारे क्वेश्चन में कुछ भी नहीं दिया हुआ है तो यही लगाएंगे। तो अभी तो हम लोग Y on X का निकाल रहे हैं, तो Y on X के लिए ये लगाएंगे formula N sigma X Y minus sigma X sigma Y N sigma X square minus sigma X का होल स्क्वायर, ठीक है, वही कर लेंगे। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, देखने के बाद y माइनस वाई बार, तो आपको मालूम है y बार का मतलब क्या होता है, यहाँ पे नोट कर दूँ, यहाँ पे नोट आपको यहाँ पे थोड़ा रफ दिखा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे y बार है, y बार का फॉर्मूला जो होता है सिग्मा y बाई एन होता है, ठीक है। तो ये सिग्मा y कितना है हमारा, सिग्मा y 246 है, तो यहाँ पे 246 लिख लेंगे बाई एन हमारा कितना है, एन का मतलब होता है ये हमारा कितना है एक दो one two three four five six है, तो यहाँ पे हम लोग 6 लिख लेंगे, ठीक है। अर्थात टेबल कितना है, एन का मतलब होता है टेबल गन ले, 1 2 3 4 5 6, तो 6 हो जाएगा, 7 टेबल होता तो 7 लिखते हैं एन, ठीक है। आप लोग को मीन में तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगा, मीन तो आप बच्चे से निकाल रहे होंगे। तो two four six by six करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, यहाँ से जो वैल्यू आएगा 41 आ जाएगा, यहाँ पे देख सकते हैं 41 है, तो यहाँ पे हम लिख देंगे 41, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पे y बार आ चुका है, x बार चाहिए, तो ये हमारा x बार जो है, x बार का फॉर्मूला होता है सिग्मा x बाई एन। तो सिग्मा x कितना है हमारा, यहाँ से देख सकते हैं 78 है, यहाँ पे लिख लेंगे 78 बाई एन कितना है, एन अभी हमारा काउंट किए थे कितना टेबल था, 1 2 3 4 5 6 है, तो यहाँ से 6 लिख लेंगे, 78 बाई 6 करेंगे तो हमारा जो वैल्यू है 13 आ जाएगा। यहाँ से एक्स बार कितना आ जाएगा, 13 आ जाएगा, ठीक है। तो वही लिख लेंगे हम लोग y minus Y bar, Y bar कितना है हमारा 41 is equal to B Y X, X minus X bar कितना है हमारा 13, ठीक है। इतना करने के बाद आपको क्या करना होता है, अब बी वाई एक्स निकालना है। बी वाई एक्स मतलब Y on X, Y on X का फॉर्मूला यही था, मैंने आपको दिखाया था। So B Y on X का फॉर्मूला यही है, ये दोनों तो लगेगा नहीं, ना correlation coefficient है, ना स्टैंडर्ड डेविएशन गिवन है, ना कोवेरियंस गिवन है। तो Y on X का फॉर्मूला यही लग गया, तो ये फॉर्मूला मैं यहाँ से लिख लूँगा, ठीक है। और यहाँ पे आपको ये रफ में ही निकाल कर दिखा दूंगा तो अच्छा रहेगा। यहाँ पे, यहाँ पे लिख दूँ तो कोई बात नहीं, वो भी कर सकते हैं, नहीं तो रफ लिख, इसको इक्वेशन 1 ही मान दे, ठीक है, इक्वेशन 1 मान दे, यहाँ पे लिख दे where बी वाई एक्स जो है हमारा फार्मूला था N sigma X Y minus sigma X sigma Y by N sigma X square minus sigma X का होल स्क्वायर। इसको याद करने के लिए क्या होता है, या लास्ट में एक्स है उसको एक्स स्क्वायर लिख देंगे। ये फार्मूला है, आप कंट भी कर सकते हैं या समझ सकते हैं, ठीक है। यन कितना था हमारा, ये यन है, ये यन हमारा सिक्स था ना, इसको कैपिटल यन भी लिख सकते हैं, स्मॉल यन भी लिख सकते हैं, आप लोगों को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। यहाँ पे स्मॉल एन लिख दे, यहाँ पे स्मॉल एन लिख दे, यहाँ पे कैपिटल लिखे, आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। यन का मतलब होता है काउंट करे वन, टेबल कितना था, सिक्स था ना, one two three four five six, six था टेबल, तो वो हमारा लिख देंगे six into sigma X Y कितना था हमारा, सिग्मा एक्स वाई कितना था थ्री वन नाइन टू, तो यहाँ लिख देंगे three one nine two minus sigma X sigma Y, sigma X कितना था सेवेंटी एट, ठीक है, तो हम लोग उसी तरह से लिख देंगे सेवेंटी एट, ठीक है, थ्री वन नाइन टू है ये, seventy eight into sigma Y कितना था हमारा two four six, two four six divide N six into sigma X square, X square कितना है हमारा one zero three eight, one zero three eight minus sigma X का होल स्क्वायर है सेवेंटी एट है, सेवेंटी एट का होल स्क्वायर कितना आएगा कैलकुलेटर कर लेते हैं। सेवेंटी एट का स्क्वायर जो है हमारा कितना आएगा, सिग्मा एक्स स्क्वायर है, सिग्मा एक्स कितना है सेवेंटी एट, उसका होल स्क्वायर करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा सिक्स जीरो एट फोर आ जाएगा यहाँ से सिक्स जीरो एट फोर, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, चलिए कैलकुलेटर में सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं six into three one nine two minus seventy eight into two six two four six है, उसके बाद कितना है six into one zero three eight है, उसके बाद माइनस है सिक्स जीरो एट फोर है, यहाँ पे सिक्स जीरो एट फोर जो हमारा वैल्यू है वो आ जाएगा यहाँ से minus zero point two five, यहाँ पे लिख लेंगे minus zero point two five. और ये जो वैल्यू है, ये जो वैल्यू है यहाँ पे पुट कर देंगे, ये कहाँ पे पुट करेंगे, यहाँ पे पुट कर देंगे, ठीक है। तो putting the value of, putting the value of Y, ये y नहीं है, B Y X in equation one, we get, we get क्या मिल जाएगा हम लोग को, तो हम लोग को मिल जाएगा यहाँ से, यहाँ पे पुट करेंगे तो y minus forty one is equal to B Y X कितना था minus zero point two five था, एक्स माइनस थर्टीन था, तो यहाँ से y minus forty one is equal to minus zero point two five x minus minus plus हो जाएगा, thirteen into zero point two five कर लेंगे तो हमारा आ जाएगा यहाँ से थ्री पॉइंट टू फाइव, तो यहाँ पे थ्री पॉइंट टू फाइव लिख लेंगे, तो y is equal to लिख लेंगे यहाँ से, ठीक है, y equal to minus zero point two five x plus three point two five, ये माइनस फोर्टी वन उधर जाएगा तो प्लस फोर्टी वन हो जाएगा, और यहाँ पे कितना आ जाएगा minus zero, y equal to minus zero point two five x, ठीक है। इतना आने के बाद zero point two five x plus इसको इसको जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा forty one, forty two, forty, forty four point two five आ जाएगा, ठीक है। इतना हम लोग छोड़ देते अगर क्वेश्चन में हमारा ये प्राइस गिवन नहीं होता, ठीक है, अगर ये क्वेश्चन में प्राइस गिवन नहीं होता, यहाँ पे प्राइस कितना दिया हुआ है, एक्स हमारा कितना दिया हुआ है ट्वेंटी, अगर ट्वेंटी गिवन नहीं होता तो हम लोग इतना ही छोड़ देते, आंसर इतना ही पे लिखते हैं। यहाँ पे प्राइस गिवन है, क्वेश्चन पढ़ सकते हैं, estimate the likely demand when the price is twenty, price कितना है हमारा बीस है, तो यही लिख देंगे zero point two five into x के प्लेस पे बीस लिखेंगे प्लस forty four point two five लिखेंगे, तो हमारा जो वाई आ जाएगा कितना आ जाएगा यहाँ से minus zero point two five into twenty plus forty four point two five, तो हमारा यहाँ से आ जाएगा thirty nine point two five, ठीक है। ये हमारा आंसर हो जाएगा estimate the likely demand when the price is twenty, ठीक है। अगर ये नहीं पूछा जाता फिर भी हम लोग निकालते इतना, ठीक है, तो हमारा आंसर यहाँ पे नहीं होता, हमारा आंसर यहाँ पे होता अगर ये क्वेश्चन में पूछ, पूछा नहीं जाता तो, ठीक है। अब निकालना estimate the likely price X on Y when the demand is thirty nine point two five. अब प्राइस पूछा गया हुआ है, प्राइस एक्स पूछा गया हुआ है, ठीक है, एक्स ऑन वाई समझ गए। आप इसी को रिपीट करेंगे यहाँ से, ठीक है। इसका सॉल्यूशन आपको दिखा दूँ, Regression equation इसी तरह से रिपीट करेंगे तो यहाँ पे लिखना होगा। अब दो बी, बी का सॉल्यूशन करने जा रहा हूँ, तो बी के लिए क्या करना होगा यहाँ पे बता दूँ। बी के लिए आपको यहाँ पे लिखना होता है, क्या लिखना होता है, Regression equation बी के लिए सॉल्व कर रहा हूँ। Regression equation of X on Y is given by, इसका भी फॉर्मूला मैंने बताया था आपको यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे आपको मैंने फॉर्मूला बताया था, तो यहाँ पे ये फार्मूला है वही लिख लेंगे मैं, ठीक है। याद करने के लिए आपको एक्स ऑन वाई है तो क्या करेंगे, बी एक्स वाई लिख लेंगे, ठीक है, इज इक्वल टू एक्स है, पहला क्या है एक्स आता है तो इधर क्या करेंगे एक्स माइनस एक्स बार कर लेंगे, उसके बाद वाई आता है, वाई राइट साइड में कर रहा है, left side x left side में है तो लेफ्ट साइड में लिखे, वाई राइट साइड में है तो क्या करेंगे वाई माइनस वाई बार कर लेंगे। एक्स का एक्स हो गया, एक्स बार तो हमने निकाला था उस वक्त, एक्स बार यहाँ पे निकाल लिए थे हम लोग, कितना आया था थर्टीन, तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे थर्टीन। अब बी एक्स वाई है, बी एक्स वाई तो निकाले नहीं है, वो लिख लेंगे Y minus Y bar. Y bar कितना निकाले हुए थे यहाँ से फोर्टी वन, तो वो लिख लेंगे हम लोग फोर्टी वन। इसको इक्वेशन हम लोग टू दे देंगे। इसका मतलब क्या होता है, वेयर बी एक्स वाई। इसका भी मैंने आपको फार्मूला तो बताया था यहाँ पे, बी एक्स वाई का एक्स ऑन वाई है, एक्स ऑन वाई के लिए ये फार्मूला यूज करेंगे, ठीक है। वही फार्मूला लिख देंगे हम लोग यहाँ पे, N sigma X Y minus sigma X sigma Y by N sigma Y square minus summation of Y को होल स्क्वायर। अब वैल्यू रख देंगे, एन हमारा कितना था सिक्स था, सिग्मा एक्स वाई कितना था यहाँ पे देख सकते हैं, सिग्मा एक्स वाई हमारा थ्री वन नाइन टू था, उसी तरह से थ्री वन नाइन टू लिख देंगे, minus sigma X sigma Y कितना था, सिग्मा एक्स सेवेंटी एट था, सेवेंटी एट लिख देंगे, इंटू कर देंगे। उसके बाद सिग्मा वाई समेशन वाई कितना था two four six, two four six लिख देंगे, बाई समेशन एन कितना है हमारा, एन सिक्स है, into summation Y square, summation Y square कितना है हमारा वन जीरो वन थ्री सिक्स, ठीक है, वही लिख लेंगे। उसके बाद माइनस है, माइनस कर लेंगे, समेशन वाई का होल स्क्वायर है, टू फोर सिक्स का होल स्क्वायर करेंगे तो यहाँ से कितना आ जाएगा, टू फोर सिक्स का स्क्वायर करेंगे तो हमारा आ जाएगा six zero five one six, six zero five one six. इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा जो वैल्यू आएगा, ये कैलकुलेटर में हम डायरेक्ट करेंगे तो six into three one nine two minus seventy eight into two four six by कितना है हमारा six into one zero one three six minus six zero five one six. इसको डिवाइड करेंगे तो हमारा आ जाएगा minus zero point one two, ठीक है। अब इसको पुट कर देंगे यहाँ पे इक्वेशन, इसको यहाँ पे रख देंगे तो पुटिंग द वैल्यू ऑफ लिख देंगे यहाँ पे, putting the value of B X Y in equation two. इतना लिखने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं मैंने लिख दिया, थोड़ा आगे बढ़ा दिया, putting the value of B X Y in equation two, यहाँ पे पुट कर दिया तो X minus thirteen equal to B X Y के प्लेस पे minus zero point one two Y minus forty one हो जाएगा। उसको सॉल्व करेंगे तो X X is equal to minus zero point one two Y minus minus plus हो जाएगा। इसको इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो forty one into zero point one two करेंगे तो हमारा जो वैल्यू है वो आ जाएगा four point nine two, four point nine two और माइनस थर्टीन उधर जाएगा तो प्लस थर्टीन हो जाएगा। तो इस तरह से क्या करेंगे, अब minus zero point one two Y plus इसको इसको जोड़ेंगे तो सेवेंटीन पॉइंट नाइन टू हो जाएगा और minus zero point one two into Y. और क्वेश्चन में हमारा क्या था, वाई गिवन था, हमारा जो डिमांड था गिवन था, यहाँ पे देख सकते हैं estimate the likely price when the demand given था, डिमांड का डिनोशन वाई था, वाई गिवन था थर्टी नाइन पॉइंट टू फाइव, ठीक है। अगर ये गिवन नहीं होता, अगर दोनों नहीं पूछा जाता तो हम लोग क्या करते, वाई ऑन एक्स के लिए इतना आंसर निकालते, एक्स ऑन वाई के लिए हम लोग इतना आंसर पे छोड़ देते। तो यहाँ पे दिया हुआ है थर्टी नाइन पॉइंट टू फाइव, तो हम लोग यहाँ पे थर्टी नाइन पॉइंट टू फाइव लिख लेंगे।
plus seventeen point nine two. यहाँ से कितना आंसर आ जाएगा हमारा, कैलकुलेट करके देख लेते हैं। Minus zero point one two into thirty nine point two five plus seventeen point nine two, जो हमारा आंसर आएगा वो आ जाएगा थर्टीन पॉइंट टू वन यहाँ से आ जाएगा। सो एक बार और देख लो, zero point one two into thirty nine point two five plus seventeen seventeen point nine two, जो हमारा यहाँ से आंसर आएगा thirteen point two one, thirteen point two one ये हमारा आंसर आ जाएगा। इस तरह से आप लोग सॉल्यूशन कर सकते हैं। मैंने आपको क्या बोला, ये दोनों निकालने के लिए बोला गया है तो दोनों निकालना। अगर सिर्फ ए बोला जाता तो हम लोग ए का क्वेश्चन निकाल के यहाँ पे thirty nine point two five जो था यहाँ पे निकाल के छोड़ देते, ठीक है। अगर सिर्फ ये पूछा जाता estimate the likely price when the demand is thirty nine point two five, तो हम लोग को ए करने की ज़रूरत नहीं थी, हम लोग सिर्फ बी करते, ये बी करते, ठीक है। टेबल तो बनाना पड़ता है, टेबल बनाने के बाद बी करते, ठीक है। अगर ए और बी दोनों पूछा है तो दोनों करेंगे, और ए बी दोनों नहीं पूछा है तो क्या करेंगे, दोनों निकालना पड़ता है। इस तरह से आपको फुल मार्क्स आ जाएगा, ठीक है। और ए बी नहीं निकालने के लिए बोला गया है तो आप लोग का ये जो वैल्यू है ना, ये एक्स और वाई का वैल्यू है, एक्स और वाई के प्लेस पे नहीं रखेंगे। यहाँ पे जो हमारा एक्स के प्लेस पे रखे थे यहाँ पे ट्वेंटी और वाई के प्लेस पे रखे थे थर्टी नाइन पॉइंट टू पर, वाई नहीं रखेंगे, यहीं पे आंसर लिख देंगे, एक स्टेप ऊपर ही आंसर लिख देंगे। इस तरह से आप लोग बना सकिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना चैनल को। इस तरह के वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करना। चलता हूँ।